नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न video में। इस video में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही कॉमन और आम स्किन इन्फेक्शन के बारे में, जिसका नाम है ringworm infection. Ringworm infection जो है वो गर्मियों के दिनों में और पर्टिकुलरली जो समर टाइम्स होते हैं और, और रेनी सीजन्स होते हैं वहाँ पे बढ़ जाता है। क्यों ये होता है और इसका कारण क्या होता है, ringworm किस कारण होता है, ringworm के symptoms क्या है, और बात करेंगे डिटेल में ringworm के ट्रीटमेंट के बारे में इस video में। तो पहली जो बात है यहाँ पर वो है ringworm की इन्फेक्शन क्या होता है, क्यों होता है। simple सी बात समझ लेते हैं। देखो, स्किन एक ऐसे जगह है ना जो सबसे बड़ा ऑर्गन है हमारे बॉडी की, जो बॉडी को कवर करके रखता है, प्रोटेक्ट करके रखता है बाहर की इन्फेक्टिव एजेंट से, जैसे कि बैक्टीरिया, फंजाई, वायरस सबसे। अब बात यह होता है कि ये स्किन जब भी कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है तो ऑटोमेटिकली इन्फेक्टिव एजेंट्स शरीर के अंदर आ जाएगा। अब क्या होता है, कुछ कुछ फंजाई है जैसे कि tinea corporis बोल के, जो कि आपके स्किन को ही अपना घर बना लेते हैं, स्किन की बाहर की साइड को अपना घर बनाता है, क्योंकि स्किन के अलग अलग साइड है, एक तो बाहर की साइड है, एक अंदर की साइड है। तो बाहर की साइड में ये इसको पसंद करते हैं और जहाँ पे अगर मॉइस्चर मिल जाए स्किन की बाहर तो वहाँ पे वो बैठ जाएगा और उसको इस्तेमाल करेगा अपने घर के तरह, वहाँ पे खुद ब खुद ग्रो करने लगेगा। तो tinea corporis जैसे फंगस जो है स्किन को उस जगह पे इंटरेक्ट करता है और स्किन को पसंद करते हैं, इसलिए हम उसको बोलते हैं डर्माटोफाइट्स, जो स्किन को पसंद करके वहीं पे बैठ जाएगा, वहीं पे वो इन्फेक्शन स्टार्ट करेगा। ठीक है, तो इसके कारण ringworm infection होता है tinea corporis के कारण। अब ringworm infection कैसे पता चलेगा ये ringworm infection ही है, क्योंकि ट्रीटमेंट से पहले आपको जानना है ना कि पर्टिकुलरली इन्फेक्शन क्या है। यहाँ पे आप इस पिक्चर में देखो तो आपको साफ नजर आएगा ये ringworm infection के टिपिकल स्ट्रक्चर है। अगर ऐसा दिखने में आता है आपके त्वचा पे, पर्टिकुलरली अगर ऐसे ये जो जगह है आपकी, ये सारे जगह पे, या फिर मुंह पे, हाथ पे, पैर पे, या फिर प्राइवेट एरियाज में भी ऐसे अगर स्ट्रक्चर आपको दिखे जो रिंग की तरह दिखता है, पहले तो जो symptoms आएगा वो होता है, स्टार्ट होगा लाल होने से, फिर वहाँ पे खुजली जैसा होगा, फिर धीरे धीरे उस जगह का जो स्किन है वो धीरे धीरे उठने लगेगा, फ्लेकी स्किन बोलते हैं हम उसको, फ्लेकी स्किन होके उठने लगेगा और एक लाल लाल रैश स्टार्ट हो जाएगा। और लाल रैश जो स्टार्ट होगा, पिक्चर में देखें, ये रैश ना एक रिंग की तरह स्ट्रक्चर फॉर्म करेगा, जो कि छाले के तरह देखने में आएगा और छाले के तरह एक रिंग स्ट्रक्चर फॉर्म करता है। और ये जब बढ़ेगा और ऐसे स्ट्रक्चर हो जाएगा तब ये आपको बहुत ही तंग करेगा। बहुत ऐसा नहीं कि हर बार हर दफ़ा, मगर कुछ कुछ वक्त बहुत ज़्यादा तंग करेगा, खुजली जैसा होगा और यहाँ पे ना एक जलन जैसा सेंसेशन होगा, बर्निंग सेंसेशन, ऐसा लगेगा कोई कोई डंक मार दिया, और स्टिंगिंग सेंसेशन। ये इसका एक कैरेक्टरिस्टिक ट्रेडमार्क है ringworm infection का। तो जब जब भी ऐसा आपको दिखे तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाइए, सलाह लीजिए और फिर ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दीजिए। अब देखो, ट्रीटमेंट का दो हिस्सा है यहाँ पर, एक तो है मेडिकल ट्रीटमेंट जो कि मेडिसिन या फिर जो ओरल टैबलेट कैप्सूल, उसके साथ साथ कुछ ऑइंटमेंट्स, स्किन क्रीम्स, पाउडर्स दिया जाएगा। उसके साथ सेकंड जो चीज़ आता है वो होता है आपकी प्रिवेंटिव मेजर्स। दोनों ही इक्वली इंपॉर्टेंट है fungal infection को रोकने के लिए। अदरवाइज आप सिर्फ और सिर्फ मेडिसिन लेके ठीक होने की कोशिश करेंगे और बाकी चीज़ें नहीं फॉलो करेंगे तो ऑटोमेटिकली फिर से वो हो जाएगा। इसीलिए आपको कहते हैं कि ये जब भी आपको होता है तो अब आपको ख़ास ध्यान रखना है कि उस जगह का जो स्किन है वो बाहर की धूल मिट्टी के साथ टच में ना आए, ठीक है। उसके साथ साथ देखना है वहाँ पे ज़्यादा मॉइस्चर, पानी ज़्यादा वहाँ पे स्टोर ना हो, स्किन की जो भी जगह पे ये होता है। इसीलिए ये इसी जगह पे होता है जहाँ पे ना बहुत टाइट कपड़ा हम पहनते हैं और वो क्लोज रहता है और धीरे धीरे स्वेटिंग होता है, ठीक है। स्वेटिंग के कारण उस जगह पे क्या होता है ना, ज़्यादा मॉइस्चर हो जाता है तो वहाँ पे ईचिंग ज़्यादा स्टार्ट हो जाता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। इसीलिए ईचिंग ना हो, खुजली ना हो, इसको रोकने के लिए पर्टिकुलरली ये चीज़ आपको करना है। उसके साथ साथ क्या करना है, अगर आपके पैर में ये हो रहा है और आप सॉक पहन रहे हो बूट पहनने के लिए, तो वहाँ पे हर रोज़ सॉक को चेंज करें, मतलब उसको ठीक तरीके से आप वॉश करें इन डिटर्जेंट, फिर सुखा के फिर ड्राई करके नेक्स्ट दिन उसको यूटिलाइज करें। और एक चीज़ ध्यान में रखना, अगर पैर में होता है तो खाली पैर इधर उधर आपको नहीं जाना है। जिस जगह पे हो रहा है उस जगह को प्रोटेक्टेड रखें। ज़्यादा खुजली अगर हो भी रहा है कंट्रोल करें, ऑइंटमेंट है, क्रीम्स है उसको अप्लाई करें, पाउडर है अप्लाई करें, मगर खुजली को ऐसे अगर आप अब ज़्यादा ईच अगर कर रहे हैं आप उसको खुज खुजा देते हो तो क्या हो जाएगा, वहाँ से वहाँ से ना वहाँ पे घाव हो जाएगा, वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के चांस भी बढ़ जाएगा। तो ये चीज़ आपके ध्यान में रखना चाहिए। स्किन में जब भी ringworm की इन्फेक्शन होता है ये सारी चीज़ आपको ध्यान में रखना चाहिए। और एक चीज़ जो करना चाहिए, रेगुलरली आपकी घर में आ, किसी मेंबर को ऐसा हो रहा है तो उनको खुल के बताना चाहिए बाकी मेंबर्स को ऐसा हो रहा है, ताकि बाकी लोग खुद को प्रिवेंट और प्रोटेक्टेड रख पाए। क्योंकि अगर ये जो इन्फेक्शन है ये पर्सन टू पर्सन स्प्रेड करता है, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में स्प्रेड करेगा। अगर मान लो कि एक टावल लेके मेरे मुंह पे यहाँ पे कहीं पे हो रहा है तो मैं टावल को इस्तेमाल कर रहा है, उसी टावल को कोई और इस्तेमाल कर रहा है, तो चांस है कि उस पर्सन में फिर से वो इन्फेक्शन स्प्रेड हो जाए। तो ये फैमिली से कभी नहीं हटेगा। अगर ऐसा हो रहा है, एक ही टॉयलेट इस्तेमाल हो रहा है, एक ही बाथरूम इस्तेमाल हो रहा है, और ये चीज़ फैमिली से कभी नहीं हटता। इसी के कारण हर साल हज़ारों करोड़ों लोगों बेसिकली इसके लिए जो जो है ऑइंटमेंट क्रीम्स खरीदते हैं और बहुत ही बड़ा बिजनेस है इस क्रीम की मार्केट में, क्योंकि लगता है ज़रूरत पड़ता है लोगों को। मगर एक चीज़ ध्यान में रखना है, ये जो ऑइंटमेंट्स आप इस्तेमाल करेंगे इसका इस्तेमाल जो है हर रोज़ करना है, दो से तीन बार, पाउडर भी दो से तीन बार ही लगाना है, और वो आपको करना है एटलीस्ट मिनिमम एक महीने के लिए तो करना ही है। उससे पहले हो सकता है कि आप लग, एक दो मतलब दो हफ्ते लगाने के साथ आप ठीक होने लगे, मगर फिर भी आपको एक महीने तक तो करना ही है। अगर पॉसिबल हो सके तो दो तीन फाइल इस्तेमाल करें, दो महीने या तीन महीने करें। और अगर किसी को फैमिली में हो रहा है तो बाकी को भी बताएं, ताकि बाकी लोगों को भी ये प्रोटेक्शन मिल पाए, ठीक है। अदरवाइज इट will be, ये कभी फैमिली से बाहर नहीं जाएगा, ये चीज़ आप ध्यान में रखना। ऐसा इन्फॉर्मेशन है जो आपको कोई नहीं शेयर करेगा, मैं आपको बता रहा हूँ, ये चीज़ आप ध्यान में रखना, तभी आपको ये ट्रीटमेंट ठीक ठाक रहेगा। ओके, ये सारी चीज़ आप फॉलो कर रहे हैं। उसके साथ साथ जो मेडिकल ट्रीटमेंट है उसके बारे में बता देते हैं। यहाँ पे कुछ टैबलेट्स वगैरह होते हैं जो कि एंटी फंगल्स होते हैं, फ्लूकोनाजोल बोल के आता है, इट्राकोनाजोल बोल के आता है, वो आपके डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करेंगे। अपार्ट फ्रॉम दैट जो ओवर द काउंटर आप मेडिसिन ले सकते हो, ओवर द काउंटर क्रीम्स ले सकते हो, उसमें आता है कुछ एंटी फंगल क्रीम्स जिसको बोलते हैं clotrimazole cream, sertaconazole cream, terbinafine cream. ये तीन प्रकार की जो क्रीम है, ये तीन प्रकार की क्रीम से ही बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता है ringworm की infection में। क्लोट्रिमाजोल की क्रीम का Indian brand name Candid B बोल के आता है, आप इस्तेमाल करके देख सकते हो, या फिर रिंगार्ड बोल के भी आता है, आप इस्तेमाल करके देख सकते हो। रिंगार्ड में क्लोट्रिमाजोल नहीं होता है, थोड़ा दूसरा चीज़ होता है। ईच गार्ड में भी क्लोट्रिमाजोल होता है, तो ईच गार्ड भी आप यूज़ करके देख सकते हो। खास करके रिंग गार्ड जो अलग प्रकार के एंटीफंगल उसमें होता है, वो भी आप इस्तेमाल करके देख सकते हो, बहुत अच्छा इफेक्टिव है। अपार्ट फ्रॉम दैट टर्बिनाफिन बोल के जो एंटीफंगल दवा है वो आता है टर्बी सिप बोल के क्रीम में, टर्बी बोल के क्रीम में, उसको भी इस्तेमाल करके देख सकते हैं। और हर रोज़ अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं, आपके प्राइवेट एरियाज़ में हो रहा है या फिर आपके पैर में हो रहा है, जिसको आपको हर वक्त आइदर क्रीम लगा के रखो, क्रीम तो मॉइस्ट हो जाएगा, तो अगर आप हर वक्त क्रीम नहीं लगा पाएंगे तो पाउडर इस्तेमाल करें, क्योंकि पाउडर से वो जगह ड्राई भी रहेगा, क्योंकि टैल्क रहता है, उसके साथ साथ वो प्रोटेक्टेड भी रहेगा। पाउडर जिसमें एंटीफंगल दवा है, ऐसे पाउडर है कैंडिड पाउडर, ऐसी पाउडर है एब्जॉर्ब पाउडर, जो आप यूज़ करके देख सकते हो, अच्छा बेनिफिट आपको मिल जाएगा। So that's all about the Candid, that's all about the idea about ringworm infection. Ringworm infection क्या है, ringworm infection के symptoms क्या है, ringworm infection का ट्रीटमेंट क्या है, डिटेल में video में बात करें। Video अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और बताना कि ये ट्रीटमेंट uh, लेने के बाद आप ठीक हो या नहीं। Thank you, bye.